नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online board में। दोस्तों आज की ये वीडियो देखने के बाद आप एस्से लिखने में परफेक्ट हो जाओगे, क्योंकि हमें किसी भी चीज़ को करने से पहले उसकी गाइडलाइंस का पता होना चाहिए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एस्से लिखने की उन्हीं गाइडलाइंस के बारे में बात करेंगे। निबंध लिखना दोस्तों एक कला है जिससे आप अपने व्यवहार को दर्शाते हो। तो दोस्तों बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आखिरी तक और ध्यान से जरूर देखना, कहीं ऐसा ना हो कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट आप मिस कर दो। साथ ही दोस्तों वीडियो के आखिरी में मैं आपको बताऊंगा डिस्क्रिप्टिव एग्जाम के लिए आपकी कौन सी बुक सबसे बेस्ट रहेगी। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे द्वारा अपलोड की गई लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप सभी को समय समय पर मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को जल्दी से जल्दी शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। दोस्तों पहले पॉइंट की बात करते हैं। अगर आप अपने एग्जाम में कोई भी टॉपिक चुनते हो तो ऐसा टॉपिक आपको चुनना चाहिए जिसके बारे में आप अच्छे से जानते हो, जिसके बारे में आपको सभी इंपॉर्टेंट डेट्स और फैक्ट के बारे में पता हो। ऐसे लिखने की दूसरी कला के बारे में दोस्तों अगर बात करें तो आपको हर लाइन में कुछ ऐसा लिखना है जिससे एग्जामिनर अगली लाइन को पढ़ने को मजबूर हो जाए। जैसे कि आप कोई मुहावरा लिख सकते हो, कोई इंपॉर्टेंट डेट लिख सकते हो, या फिर उससे रिलेटेड कोई इंपॉर्टेंट फैक्ट या गवर्नमेंट की स्कीम के बारे में लिख सकते हो। दोस्तों थर्ड पॉइंट की अगर बात करें तो आपको बिना डर के अपने मन की अनुभूति को प्रकट करना है। दोस्तों हो सकता है एग्जाम में आपको रेप के ऊपर टॉपिक लिखने को आ जाए तो आपको वहां पर शर्माना नहीं है, आपके मन में जो भी है आपको उसको लिख देना है। फोर्थ पॉइंट की दोस्तों अगर बात करें तो जिस टॉपिक पर आप लिख रहे हो उसी से रिलेटेड आपको बातें करनी है, फालतू की बात आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। फिफ्थ पॉइंट की दोस्तों अगर बात करें तो मुद्दे से रिलेटेड अपनी राय दे, लेकिन वो जो आप राय दे रहे हो वो किसी भी गवर्नमेंट या गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन से मेल खाती हुई होनी चाहिए। आपको किसी भी गवर्नमेंट के खिलाफ नहीं बोलना है। दोस्तों ऐसे लिखने की छठी कला के बारे में अगर बात करें तो आपको सीमित समय में सीमित शब्दों का प्रयोग करना है। सातवां पॉइंट है दोस्तों, आपको फैक्ट्स पर ज्यादा से ज्यादा ध्यान देना चाहिए। जिस भी टॉपिक पर आप लिख रहे हो उनको अपने फैक्ट्स के साथ प्रूफ आपको करना है। अब दोस्तों बात करते हैं आपको पढ़ना क्या है। तो दोस्तों आपको डेली द हिंदू न्यूज़पेपर के एडिटोरियल पार्ट को पढ़ना है। उसमें क्या होता है, उसमें हर लेखक अपना एसे लिखता है। उसे आपको पढ़ने के बाद ये सोचना है कि इस टॉपिक पर मेरे विचार क्या हो सकते थे। दोस्तों एडिटोरियल पार्ट से आपको अच्छे-अच्छे शब्द निकालने हैं और देखना है कि कैसे वो लिखा गया है और आपकी सोच क्या कहती है। वहां पर दोस्तों आपको मुहावरे लोकोक्ति का यूज करना भी सीखना चाहिए। अब दोस्तों बात कर लेते हैं एक एसे या निबंध को कैसे आपको लिखना है, कैसे डिवाइड करना है। तो दोस्तों एसे तीन भागों में डिवाइडेड रहता है। पहला होता है इंट्रोडक्शन। वो कहते हैं ना दोस्तों, first impression is the last impression. दोस्तों इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में आपको सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, सभी इंपॉर्टेंट डेट्स और गवर्नमेंट की स्कीम्स के बारे में लिखना है, क्योंकि दोस्तों ह्यूमन टेंडेंसी होती है एग्जामिनर के अंदर एक इमेज सेट हो जाती है। दोस्तों अगर आपने शुरुआत ही अच्छी कर दी तो एग्जामिनर के माइंड में आपकी एक इमेज सेट हो जाएगी कि हाँ इसको कुछ आता है। एग्जामिनर पढ़ना स्टार्ट करेगा तो उसे मजा आना चाहिए।
और मजा उसे कब आएगा? जब आप उसे कोई फैक्ट दे दो, कोई तारीख लिख दो कि इस तारीख को ये हुआ था, स्कीम लिख दो, कॉन्स्टिट्यूशन का कोई आर्टिकल या फिर किसी एक्ट के बारे में बता दो। एसे का सेकंड पार्ट है दोस्तों बॉडी, यानी कि आपने जो इंट्रोडक्शन लिखा है उसको आपको अब विस्तार से लिखना है, सीमित शब्दों का प्रयोग करते हुए, फालतू की बात बिल्कुल भी नहीं करनी है, मुद्दे से रिलेटेड अपनी राय आपको देनी है। दोस्तों एसे का तीसरा और आखिरी पार्ट है कंक्लूजन। दोस्तों एग्जामिनर आपका दो ही पार्ट पढ़ता है, या तो वो इंट्रोडक्शन पढ़ेगा या फिर कंक्लूजन पढ़ेगा। तो आपको सबसे ज़्यादा ध्यान इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन पर देना है। कंक्लूजन यानी कि निष्कर्ष, मतलब आपने जो भी लिखा है उसके सुझाव क्या है, उसका निष्कर्ष क्या है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपके डिस्क्रिप्टिव एग्जाम के लिए कौन सी बुक सबसे बेस्ट रहेगी, चाहे वो आपका एसएससी सीजीएल हो, सीएचएसएल हो या फिर आपका एमटीएस हो या फिर कोई अदर एग्जाम हो। तो मेरे हिसाब से Neetu Singh की वॉल्यूम थ्री की बुक सबसे बेस्ट बुक है अभी तक जो मार्केट में अवेलेबल है। इस बुक का लिंक दोस्तों मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से ऑनलाइन भी इस बुक को परचेज कर सकते हो। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की कंप्लीट वीडियो। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ चुकी होगी और वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, इस वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप सभी को लेटेस्ट अपडेट समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।